तो दोस्तों अभी अभी शराबबंदी को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। ताजा जानकारी के मुताबिक देश के 7 राज्यों में शराब की बिक्री पे बैन लगेगा। इसके अलावा कई राज्यों में मीट और मछली के बेचने पर भी बैन लगेगा। साथ ही में एक और बड़ी खबर आ रही है यूपी के किसानों को लेकर। ताजा जानकारी के मुताबिक अभी हाल ही में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किसानों के लिए एक बड़ा ऐलान किया है। वहीं इस खबर के अलावा अभी अभी एक बड़े हादसे की खबर आ रही है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सब महत्वपूर्ण खबरों के बारे में बताने वाले हैं। तो आइए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों शराब बैन वाली खबर से पहले देखें ये दो बड़ी खबर। पहली खबर है एक बड़े हादसे को लेकर। गुजरात के वडोदरा में नाव पलटी, दस बच्चे समेत दो टीचर की गई जान। इन सभी ने लाइफ जैकेट नहीं पहनी थी। हालांकि तेरह बच्चे और दो टीचर को बचा लिया गया है। जी हां, गुजरात के वडोदरा में गुरुवार दोपहर हरनी लेक में एक नाव पलट गई। इस हादसे में दस बच्चों समेत दो टीचर की जान चली गई। नाव में सवार बाकी तेरह बच्चे और दो टीचर को बचा लिया गया है। आसान शब्दों में कहें तो अठारह जनवरी दो हजार चौबीस को गुजरात के वडोदरा में ये बड़ा हादसा हुआ है। अब देखें दूसरी बड़ी खबर के लोकसभा चुनाव से पहले योगी सरकार ने किसानों को दिया शानदार तोहफा। किसानों के लिए किया गया है बड़ा ऐलान। जानकारी के मुताबिक ये बड़ा तोहफा गन्ना किसानों के लिए है। बताया गया यूपी की सरकार ने गन्ने की एमएसपी पर गन्ने के रेट में बीस रुपए की बढ़ोतरी की है प्रति क्विंटल के हिसाब से, यानी कि अब गन्ना किसानों को हर क्विंटल पर पहले के मुकाबले बीस रुपए ज्यादा मिलेगा। वहीं बताया गया है बीस रुपए की बढ़ोतरी के बाद अब यूपी में एक क्विंटल गन्ना तीन सौ सत्तर रुपए से कम में नहीं खरीदा जाएगा। अब देखें वो बड़ी खबर जो शराबबंदी को लेकर आ रही है कि 7 राज्यों में नहीं होगी शराब की बिक्री, मीट और मछली के बेचने पर भी लगेगा बैन। जी हाँ, शराबबंदी को लेकर ये खबर अभी अभी हाल ही में आई है, जिसमें ये बताया गया है कि देश के 7 राज्यों में शराब की बिक्री नहीं होगी, मीट और मछली की बिक्री पर भी बैन लगा दिया जाएगा। जिन 7 राज्यों में शराब की दुकानें बंद होंगी उन राज्यों में शामिल है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, असम, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और हरियाणा। इन सभी राज्यों में शराब की दुकानें बंद होंगी। इन राज्यों के मुख्यमंत्री ने यानी कि वहां के सरकार ने ये ऐलान खुद किया है। वहीं बताया गया शराब के साथ ही इन सभी 7 राज्यों में यानी कि यूपी में, राजस्थान में, असम में, छत्तीसगढ़ में, उत्तराखंड में, मध्य प्रदेश में, हरियाणा में मांस और मछली की बिक्री भी नहीं होगी। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आने वाले बाईस जनवरी को यूपी का अयोध्या में Ram Mandir का उद्घाटन होने वाला है। तो इसी मौके पर यानी कि बाईस जनवरी को 7 राज्यों में सभी शराब की दुकानें बंद रहेंगी। साथ ही में मीट और मछली की बिक्री भी नहीं हो सकेगी। यह ऐलान राज्य की सरकारों ने खुद किया है, तो इसका पालन सभी दुकान वालों को, सभी होलसेलर को करना होगा। जाहिर बात है अगर सरकार का आदेश नहीं माना तो कार्रवाई की जा सकती है। वहीं बताया गया है Ram Mandir के उद्घाटन की खुशी में देश के पाँच राज्यों में दिन भर का अवकाश रहेगा, यानी कि देश के पाँच राज्यों में सभी लोगों को छुट्टी दी जाएगी बारह जनवरी दो हजार चौबीस को, यानी कि जिस दिन रामलला मंदिर में विराजमान होंगे। जिन राज्यों में सभी चीजों की छुट्टी रहेगी, चाहे वो ऑफिस हो या स्कूल वगैरह हो, तो इन राज्यों में शामिल है यूपी, गोवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और हरियाणा। अब देखें कुछ और बड़ी खबरें कि पीएम मोदी 21 जनवरी को ही अयोध्या पहुंच सकते हैं। खराब मौसम के चलते शेड्यूल में हो सकता है बदलाव। बताया गया पीएम मोदी सरयू नदी में स्नान करने के बाद पैदल ही मंदिर जाएंगे। जी हां, प्रधानमंत्री मोदी प्राण प्रतिष्ठा के एक दिन पहले यानी कि 21 जनवरी को अयोध्या पहुंच सकते हैं। इसकी वजह है प्राण प्रतिष्ठा का मुहूर्त और मौसम में बदलाव। बात यह है कि सुबह के समय घना कोहरा छाया रहता है, इसकी वजह से फ्लाइट को उतरने में मुश्किल हो सकती है। इसीलिए पीएम मोदी एक दिन पहले ही अयोध्या जाने का कार्यक्रम बना रहे हैं।
बताया गया प्रधानमंत्री मोदी इक्कीस जनवरी की शाम पाँच बजे तक अयोध्या पहुंच सकते हैं। देखें एक और बड़ी खबर के डीप फेक रोकने के लिए IT मंत्रालय ने तैयार कर लिए हैं नए नियम। नियमों के मुताबिक सोशल मीडिया कंपनियों को रोकना होगा फेक कंटेंट, झूठा कंटेंट, नहीं तो इंडिया में अपना कारोबार बंद करना होगा। जी हाँ, डीप फेक रोकने के लिए केंद्रीय IT मंत्रालय ने नए नियम तैयार कर लिए हैं। अभी हाल ही में खबर आई थी कि डीप फेक वीडियो को लेकर, डीप फेक ऑडियो को लेकर और डीप फेक इमेजेस को लेकर सात से आठ दिनों में नए नियम जारी किए जाएंगे। तो इसी कड़ी में ये ताजा खबर आ रही है कि नए नियमों को तैयार कर लिया गया है। जो नियम बनाए गए हैं उसके मुताबिक जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, चाहे वो यूट्यूब हो, फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो, यानी कि एक्स हो, अगर इनमें से कोई भी प्लेटफॉर्म नए नियमों का उल्लंघन करेगा तो उसका कारोबार भारत में रोक दिया जाएगा। जो भी सोशल मीडिया कंपनियां नए नियमों को नहीं मानेंगी तो उनको अपना कारोबार भारत में बंद करना होगा। IT मंत्रालय द्वारा जो नए नियम बनाए गए हैं तो उसमें एक नियम ये है कि जो भी फेक कंटेंट होगा, जो झूठी खबरें होंगी या जो डीप फेक वीडियो होंगे, तो इन सभी को रोकने का काम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का होगा। देखिए अगली खबर के पाकिस्तान ने ईरानी हमले के जवाब में हवाई हमले किए। पाकिस्तान ने कहा कि हमले में हमने कई आतंकी मार गिराए हैं। हालांकि ईरान बोला चार बच्चे और तीन महिलाओं समेत नौ लोगों की जान गई है पाकिस्तान के हमले में। जी हाँ, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने बीते बुधवार देर रात जवाबी कार्रवाई में ईरान में बलूच लिबरेशन आर्मी के ठिकानों पर हवाई हमले किए। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने इस हमले की पुष्टि खुद की है। बात यह है कि अभी हाल ही में एक आतंकी संगठन पर ईरान ने पहले हमला किया था पाकिस्तान में, तो इसी हमले का जवाब देते हुए पाकिस्तान ने ईरान की आर्मी पर हमला किया। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो आने वाले दिनों में दो मुस्लिम देशों के बीच भयंकर जंग हो सकती है। हालांकि आपको बता दें, पाकिस्तान एक सुन्नी मुस्लिम देश है, बल्कि ईरान एक शिया मुस्लिम देश है और अक्सर ही सुन्नी मुस्लिम में और शिया मुस्लिम में टकरार देखने को मिलती रहती है। देखिए अगली खबर के रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स में एक साथ नजर आएंगे तीनों खान। डायरेक्टर ने इसका हिंट खुद दिया है। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो आने वाले दिनों में रोहित शेट्टी कॉप यूनिवर्स के नाम से एक मूवी बना सकते हैं। इस मूवी में आपको तीनों ही खान, सलमान खान, आमिर खान और शाहरुख खान नजर आ सकते हैं। वहीं बताया गया है अगले दो साल में गोलमाल मूवी का अगला पार्ट यानी कि गोलमाल फाइव रिलीज हो सकती है। दोस्तों अगली खबर के बारे में बताने से पहले आपके लिए एक छोटा सा माइंड क्वेश्चन, ये सामान्य ज्ञान का सवाल है। आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि अपने देश में वो कौन सा राज्य है जो तरक्की के मामले में सबसे आगे है, उस राज्य का क्या नाम है। आप अपना जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। देखिए अगली खबर के हवाई पट्टी पर डिनर करने की सजा मिलेगी, देना होगा दो करोड़ का जुर्माना। हालांकि जुर्माना यात्री नहीं बल्कि एयरलाइन कंपनी और एयरपोर्ट वालों को देना होगा। विमान सुरक्षा नियामक बीसीसीए ने अभी हाल ही में बीते बुधवार को हवाई पट्टी के पास यात्रियों के खाना खाने की घटना पर इंडिगो और मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लिमिटेड पर कुल मिलाकर एक करोड़ अस्सी लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। बात यह है कि अभी हाल ही में इंडिगो की फ्लाइट काफी घंटे लेट हो गई थी, इसी वजह से यात्री रनवे के पास बैठकर ही खाना पीना खाने लगे, वहीं पर बैठ गए, तो इसी वजह से ये बड़ा जुर्माना लगाया गया है। देखिए अगली खबर कि एप्पल ने बेंगलुरु में नया ऑफिस खोला। पंद्रह फ्लोर का ये ऑफिस सौ फीसदी रिन्यूएबल एनर्जी पे चलेगा। इस ऑफिस में एक साथ बारह सौ लोग काम कर सकते हैं। जी हाँ, अमेरिका की दिग्गज टेक कंपनी एप्पल ने कर्नाटक के बेंगलुरु में अपना ये नया ऑफिस खोला है। वहीं इस मौके पर एप्पल कंपनी ने कहा है कि बेंगलुरु के केंद्र में अपने नए ऑफिस के साथ हम पूरे भारत में विस्तार करने के लिए रोमांचित हैं, उत्साहित हैं कि हम आने वाले दिनों में अपने ऑफिस देश के कई और जगहों पे खोलें। देखिए एक और खबर कि रामानंद सागर की रामायण की स्टार कास्ट अयोध्या पहुंची। अरुण गोविल, दीपिका चिखलिया और सुनील लहरी ने प्रसाद ग्रहण किया, जो सबसे फेमस रामायण सीरियल है जो कि हर साल दशहरे के मौके पर चलाई जाती है। तो उस रामायण में अरुण गोविल ने ही भगवान राम का किरदार निभाया है और दीपिका चिखलिया ने सीता माँ का किरदार निभाया है। वहीं सुनील लहरी ने लक्ष्मण जी का किरदार निभाया है। तो ये तीनों अयोध्या पहुंच चुके हैं और आने वाले बाईस जनवरी को जो Ram Mandir का उद्घाटन होना है, जो पूजा वगैरह होनी है, ये तीनों उसमें शामिल होंगे। देखिए अगली खबर के मुनव्वर फारूकी होंगे बिग बॉस सत्रह से बाहर। फिनाले टास्क में विकी जैन से हाथापाई होने पे मिल सकती है ये सजा। जी हाँ, बिग बॉस सत्रह को लेकर ये बड़ी खबर आ रही है कि मुनव्वर फारूकी शो से बाहर हो सकते हैं, क्योंकि अभी हाल ही में फिनाले में उनको एक टास्क मिला था। हालांकि इस टास्क के दौरान मुनव्वर फारूकी की विकी जैन से हाथापाई हो गई थी, तो हाथापाई करने की सजा के तौर पर उनको बिग बॉस सत्रह से बाहर किया जा सकता है। देखिए अगली खबर के प्रभु राम को समर्पित नया गाना हुआ रिलीज, सुनकर झूम उठेगा आपका मन। इस गाने में आपको भोजपुरी के मशहूर एक्टर रवि किशन एक नए अंदाज में नजर आएंगे। भजन या कहले गाने का टाइटल है अयोध्या के श्री राम। यूट्यूब पर आप इसे देख सकते हैं। देखिए अगली खबर, सैमसंग ने S twenty four smartphone series को भारत समेत पूरी दुनिया में लॉन्च किया। इसमें दस गुना ऑप्टिकल जूम का फीचर मिलेगा, साथ ही में कैमरा होगा दो सौ मेगापिक्सल का, जो ए आई के साथ आएगा। जी हाँ, South Korean tech company Samsung का ग्लोबल इवेंट अभी हाल ही में हुआ। इसी ग्लोबल इवेंट में सैमसंग कंपनी ने एस ट्वेंटी फोर की सीरीज लॉन्च की है। इन फोन की शुरुआती कीमत सात सौ निन्यानवे डॉलर है। आप इसको भारतीय रुपए में कन्वर्ट कर सकते हैं। बाकी फोन की अधिक जानकारी के लिए आप सैमसंग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको विजिट कर सकते हैं, वहां पर आपको सभी डिटेल मिल जाएगी। देखिए अगली खबर, बढ़ रहा है स्वाइन फ्लू का प्रकोप, सामने आए हैं कई मामले। जी हाँ, हरियाणा के हिसार में स्वाइन फ्लू का खतरा बढ़ने लगा है। बताया गया हरियाणा के हिसार में इस साल अब तक पंद्रह स्वाइन फ्लू के मरीज मिल चुके हैं। हालांकि स्वाइन फ्लू किसी और राज्य में ऐसे फैल रहा है, ऐसी कोई खबर नहीं आई है। देखिए अगली खबर के एसबीआई को पीछे छोड़ मोस्ट वैल्यू वाला स्टॉक बना एलआईसी। अब इसका मार्केट कैप पाँच पॉइंट पैंसठ लाख करोड़ हो गया है, या कहले इसको पार कर गया है। अभी हाल ही में एलआईसी के स्टॉक ने नौ सौ अठारह पे जाकर ऑल टाइम हाई बनाया है। यानी कि एलआईसी का स्टॉक अभी से पहले इतना ऊपर नहीं गया था। तो जो भी लोग शेयर बाजार में निवेश करते हैं, ये खबर उनके काम की हो सकती है। देखिए अगली खबर के देश की सबसे सस्ती electric SUV car Tata Punch हुई लॉन्च। इलेक्ट्रिक अवतार में ग्यारह लाख रुपए होगी इसकी शुरुआती कीमत। इस कार को फुल चार्ज करने पर चार सौ इक्कीस किलोमीटर तक चला सकेंगे, ऐसा कंपनी ने दावा किया है। तो इसकी भी अधिक जानकारी के लिए आप टाटा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको विजिट कर सकते हैं और सभी जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.